हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीसी सिंह और स्वागत है आपका DeLiCiOuS Kitchen Diaries में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ suji ki barfi की रेसिपी। इसकी खास बात यह है कि हम लोग इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसकी Ingredients के लिए मैंने लिए हैं 250 ग्राम सूजी, थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स ले लेना, थोड़ी सी क्रश की हुई इलायची और 200 ग्राम चीनी का इस्तेमाल किया है। तो चलिए अब चलते हैं इसकी मेन प्रोसेस की तरफ। आपकी कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो आप इसमें 2 चम्मच घी ले लेना। घी के गर्म हो जाने के बाद हम लोग इसमें ऐड कर देंगे सूजी को। गैस हमारा मीडियम फ्लेम पे रहेगा और सूजी को डालने के बाद हम इसे चला करके अच्छे से मिलाएंगे। हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए ही मिलाना है और इसे चला करके अच्छे से ब्राउन कर लेना है। अगर आप इसे चलाना छोड़ दोगे तो ये तो ये सटने लगेगा और आपका मिक्सचर ख़राब हो जाएगा और आपकी बर्फ़ी भी सही से नहीं बन पाएगी। तो आप इसे लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए इसे भून लेना। तो अब हमारा सूजी एकदम सही तरीके से ब्राउन हो चुका है। अब हम लोग गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख सकते हो कि ये एकदम सही तरीके से ब्राउन हो चुका है। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। हम लोग फिर से गैस को ऑन करेंगे और इसमें Sugar को ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें 1 कप पानी का इस्तेमाल किया है मैंने। अब मैं इसे इसी तरीके से चला करके मेल्ट कर रही हूँ, तो आप भी Sugar को मेल्ट कर लेना। जब आप तो आप स्क्रीन पे देख ही रहे हो कि इसमें उबाल आ चुका है। जब इसमें उबाल आ जाए तब हम लोग इसमें ऐड करेंगे जो हमने जो सूजी का मिक्सचर हमने तैयार करके रखा था। तो मैंने अब इसमें सूजी को डाल दिया है। अब इसमें सूजी को डालने के बाद इसे मिलाएंगे और इसे चला लेंगे। अब इसका टेक्सचर एकदम सही लग रहा है। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे सारे ड्राई फ्रूट्स। तो आप एक एक करके सारे ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर देना और अब मिक्सचर को चला करके ड्राई फ्रूट्स को मिक्सचर में मिला देना। अब ये सूजी का मिक्सचर एकदम अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब हम एक प्लेट में घी लगा करके इसे सेट करेंगे। तो आप इसमें सारे मिक्सचर को डालें और इसे इसी तरीके से मिला मिला करके सेट करें। अब मैंने इसमें थोड़े से बादाम को स्प्रिंकल किया है और अब इसे इसी तरीके से प्रेस करके सेट किया है। अब हम लोग इसे 5 से 10 मिनट के लिए ऐसे ही रूम टेम्परेचर पे छोड़ देंगे और उसके बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और इसे इस तरीके से कट कर ले। आप इसे स्क्वायर भी कट कर सकते हैं और ट्रायंगल में भी कट कर सकते हैं। तो अब तैयार हो गई आपकी suji ki barfi. तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। और ये बहुत ही टेस्टी थी, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। इसे मैंने निकाल करके भी दिखा दिया है, आप देख सकते हो कि अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys.